तो आज हम बात करने वाले हैं Ceftum 500 टैबलेट के बारे में। आज हम इस टैबलेट के बारे में पूरी जानकारी लेंगे कि इसके यूजेस कैसे करने होते हैं, इसके डोज कैसे लेने हैं, इसके बेनिफिट और साइड इफेक्ट क्या-क्या हो सकते हैं और किन-किन लोगों को यह दवाई इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। तो Ceftum 500 टैबलेट में कितना है दम, क्या है कम, सब बताएंगे हम। जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसे ही अच्छी अच्छी दवाइयों की जानकारी मिलती रहती है। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस टैबलेट के बारे में मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दे देता हूँ कि जो गर्भवती महिलाएं हैं वो कभी भी इस टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना इस्तेमाल ना करें और जो 17 साल से छोटे लोग हैं वो भी इस टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना इस्तेमाल ना करें और जिन लोगों में खून की कमी है वो लोग भी डॉक्टर की सलाह के बिना इस टैबलेट को इस्तेमाल ना करें और आम लोग भी इस टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। आइए अब जान लेते हैं कि कौन-कौन सी समस्या होने पर इस टैबलेट को डॉक्टर रिकमेंड करते हैं। अगर किसी का एक्सीडेंट हो गया हो और शरीर में कोई घाव हो गया है या चोट में टाँके लग चुके हैं, ऐसी कंडीशन में इस टैबलेट को इस्तेमाल किया जाता है। या किसी का बड़ा ऑपरेशन हुआ है या पित्त की थैली में पथरी हो और उसका ऑपरेशन हुआ है तो ऐसी कंडीशन में भी इस टैबलेट को डॉक्टर रिकमेंड करते हैं। या किसी के कान या नाक में किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया हो, ऐसी कंडीशन में भी इस टैबलेट को डॉक्टर रिकमेंड करते हैं। या कोई फोड़ा फुंसी, घाव, जख्म ठीक ना हो पा रहा हो, उसको ठीक करने के लिए भी इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। या हड्डियों में कोई इन्फेक्शन हो जाता है, किसी भी प्रकार का हड्डियों से जुड़ा कोई रोग हो जाता है, ऐसी कंडीशन होने पर भी इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। और फेफड़े में इन्फेक्शन होने पर भी इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। कोई भी दवाई खा लीजिए, कोई भी टैबलेट खा लीजिए, हर दवाई का, हर टैबलेट का, हर सिरप का कोई ना कोई फ़ायदे के साथ नुकसान भी होता है, यानी कि साइड इफेक्ट भी होता है, जो कि हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, आगे मैं इसके डोजेस और साइड इफेक्ट के बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। इस टैबलेट से जुड़ा कोई भी सवाल हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात कर लेते हैं डोज के बारे में। तो यह टैबलेट एक सुबह एक शाम खाना खाने के बाद ली जाती है, या जैसे आपके डॉक्टर बताएं उसी प्रकार से इसके डोज लिए जाते हैं। यह टैबलेट कुछ दवाइयों के साथ दी जाती है, जैसे पेन किलर भी दिया जाता है, जैसे कि जीरोडोल एसपी या फिनेक प्लस टैबलेट, ऐसी दवाइयाँ भी इसके साथ में दी जाती हैं। अब बात कर लेते हैं इस टैबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में कि इसको खाने के बाद आपको कौन-कौन से नुकसान हो सकते हैं। तो अगर आपको उल्टी होने लग जाए या चक्कर आने लग जाए तो समझ जाएं कि आपको सूट नहीं कर रही है, या आपको दौरे पड़ने लगें तो भी आप समझ जाएं कि ये टैबलेट आपको सूट नहीं कर रही है, या ठंड के साथ बुखार आए तो भी आप समझ जाएं कि ये टैबलेट आपको सूट नहीं कर रही है। ऐसी समस्या होने पर इस टैबलेट को खाना तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर से सलाह लें। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी अच्छी अच्छी दवाइयों की जानकारी आपको चैनल पर आगे भी मिलती रहेगी। मिलते हैं नई जानकारी के साथ अगले नए वीडियो में। Thank you so much.